नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहित चाणक और आप देख रहे हैं माय फंडामेंटल। तो दोस्तों आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं बात करने वाला हूं ऐसे मल्टी बैगर शेयर के बारे में जिसका Market Cap तो 140 Crore है बट पोटेंशियल गजब का है। अगर मैं बात करूं दोस्तों इनके कस्टमर्स की, ISRO, Boeing, Larsen and Toubro, CSL जैसी कंपनियां इनकी कस्टमर्स हैं। अगर आप कोई ऐसा शेयर ढूंढ रहे हैं तो दोस्तों ये वीडियो आप पूरा देखिए, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। ये उस तरह का शेयर है जो आपको मल्टी बैगर रिटर्न्स कमा के दे सकता है। डिविडेंड यील्ड भी बहुत ही शानदार है इनका। दोस्तों इंडस्ट्री से बेटर परफॉर्मेंस दिखा रही है। अगर मैं इनके दोस्तों सेल्स ग्रोथ की बात करूँ वो इंडस्ट्री से बेटर है। जो इनकी ग्रोथ है वो हर तौर पे अपनी इंडस्ट्री से बेटर दिखाई दे रही है। तो ये वीडियो आप पूरा देखिए और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और दोस्तों अगर आपने हमारा प्रीवियस वीडियो नहीं देखा, अगर आप शॉर्ट टर्म कॉल्स ढूंढ रहे हैं तो आप हमारा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। वहाँ पे हमने पाँच स्टॉक्स सजेस्ट किए हैं एक महीने से लेके तीन महीने तक, तो आप प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखें चैनल पे जाके। तो चलिए अब दोस्तों बात करते हैं कंपनी की कि कंपनी का नाम क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का नाम है एमटेल लिमिटेड। कंपनी की अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों 353.95 पर शेयर का इसका अभी प्राइस है और डेफिनेटली बहुत ही बढ़िया कंपनी है। अगर आप जानना चाहते हैं कि कंपनी क्या करती है तो मैं आपको बता दूं, ये दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग करती है of wires front end satellite communication, embedded system, signal processing, network management और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का ये काम करती हैं। कंपनी की अगर मैं आर एन डी फैकल्टी की बात करूं तो विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में है। कंपनी बहुत ही बढ़िया है, जिस सेक्टर में है उसमें आने वाले समय में बहुत ज़्यादा ग्रोथ होगी। अगर आप इस सेक्टर में देखेंगे इंडिया काफ़ी अच्छा कर रहा है। आप ISRO का देख सकते हैं, ISRO की तरफ से भी इनको कॉन्ट्रैक्ट ज़रूर मिले हैं और आने वाले समय में कंपनी बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दिखा सकती है। आप मार्केट में अगर काम करते हैं, अगर आपको छः महीने हो चुका है, साल हो चुका है या फिर दो साल हो चुका है, तो आपको ये समझ आ गया होगा कि प्राइस भगवान है। एक शेयर जो आपको सौ पे महंगा लगता है वही आपको बीस में मिले तो डेफिनेटली आप उसको बाय कर लेते हैं कि यहाँ से ऊपर जाने के चांसेस ज़्यादा हैं। सेम चीज़ इसके साथ है, ये स्टॉक अभी भी काफ़ी ज़्यादा सस्ता मिल रहा है। ये Market Cap पे है। और इमेजिन करिए अगर ये कंपनी दोस्तों चार हज़ार करोड़, सौ हज़ार करोड़ या फिर दोस्तों दस हज़ार करोड़ पे गई तो आपका पैसा क्या होगा। आप उस तरह का इमेजिनेशन कर सकते हैं जिसमें आपने देखा होगा कि दस हज़ार लगाया, एक करोड़ हो गया, दो करोड़ हो गया। इस तरह की पॉसिबिलिटी इस स्टॉक में आपको बनती हुई दिख सकती है। गारंटीड कुछ भी Stockmarket में नहीं होता है, बट जिस तरह की इसकी सेल्स ग्रोथ है, जिस तरह का इसका प्रॉफिट ग्रोथ है, वो डेफिनेटली बहुत ही बढ़िया है। इसके लिए मैं आपको टिकर बाय फिनोलॉजी पे लेके जाना चाहूँगा। अगर आपको लगता है कि हम उनका कंटेंट यूज कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि इसका परमिशन हमें प्रांजल कामरा जी ने पर्सनली दिया है। अगर आपको इसका सबूत चाहिए तो आप मुझे instagram पे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं। वहाँ पे मैं दोस्तों instagram पे जो उनके स्क्रीनशॉट है वो आपको शेयर कर दूंगा कि उन्होंने हमें परमिशन दिया है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इसके Market Cap की। तो Market Cap आप देख सकते हैं 143.10 Crore है और स्टॉक का पी आप देख सकते हो 12.17 चल रहा है, जो इसको काफ़ी ज़्यादा आकर्षित बनाता है। बुक वैल्यू भी आप देख सकते हैं इसका 137.13 है। और सबसे बड़ी चीज़, हालांकि मैंने आपको पहले भी एक कंपनी रिकमेंड ज़रूर की है, उसका भी वीडियो आप ज़रूर चैनल पे जाके देखिएगा, top five Multibagger stocks, उसका भी वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं डेट बिल्कुल भी नहीं है, वरना आप 100 Crore की Market Cap वाली कंपनी देखते हैं या फिर आप 500 हज़ार Crore कैप की कंपनी भी देखते हैं तो आपको डेट जो है वो उसकी Market Cap से भी ज़्यादा दिखाई देता है। बट यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी डेट फ्री है, कंपनी के ऊपर डेट एक भी नहीं है। ईपीएस आप देख सकते हैं कंपनी का काफ़ी शानदार है, 29 है। और अगर मैं सेल्स ग्रोथ की बात करूं तो ये आपको दिखाई दे रही है 2.79। आरओई देख सकते हैं आप 22.35 है, आरओसी भी काफ़ी बढ़िया है और प्रॉफिट ग्रोथ भी आप देख सकते हैं 20.39 है। काफ़ी अच्छी चीज़ हैं जो है वो दोस्तों इसमें दिखाई दे रही हैं। अगर मैं कंपनी की बात करूं तो कंपनी बोल रही है कि हम पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि पेंडेमिक की वजह से हमें कम से कम लॉस हो और आने वाले समय में ये कंपनी काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो कर सकती है। बहुत ही बढ़िया इनका मैनेजमेंट है, बहुत ही बढ़िया तरीके से ये काम करते हैं। तो दोस्तों उसके बाद मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि यहाँ पे आप सेल्स ग्रोथ इनका देख सकते हैं। एक साल में डेफिनेटली आपको ठंडा पड़ता हुआ दिख रहा होगा। आप सोच रहे होंगे कि यार ये क्या चीज़ है, ये तो ठंडा पड़ रहा है, बट मैं आपको बता दूं कि ये आपको रिकवरी मोड में ज़रूर दिखेगा और यहाँ से आपको बढ़त देखने को ज़रूर मिलेगी। हालांकि प्रॉफिट ग्रोथ इनका काफ़ी अच्छा चल रहा है। रिसेंटली थोड़ा इनका परफॉर्मेंस ख़राब ज़रूर दिखाई दे रहा होगा आपको, बट उस हिसाब से स्टॉक प्राइस ने एडजस्ट भी किया है। उसके लिए मैं आपको इसका मैक्स चार्ट दिखाना चाहूँगा और आपको समझ आएगा कि ये स्टॉक आप देख सकते हैं 2018 में लगभग 600 के आसपास मिलता था और अभी ये आपको लगभग लगभग साढ़े तीन सौ के आसपास मिल रहा है। कंपनी बहुत ही बढ़िया बात आ, काम कर रही है। आप प्राइस टू कैश फ्लो देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया है। उसके बाद मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि कंपनी कितना बढ़िया परफॉर्मेंस दिखा रही है। रेवेन्यू ग्रोथ जो है वो आप देख सकते हैं इंडस्ट्री के मुकाबले काफ़ी अच्छा है, 15.3% है और इंडस्ट्री में आप देख सकते हैं 11.08 है। और अगर मैं बात करूं इनके मार्केट शेयर की तो मार्केट शेयर भी आप देख सकते हैं 12.18% है। और अगर मैं बात करूं इनके पहले की तो ये दोस्तों आप देख सकते हैं किस तरह शानदार तरीके से ग्रो हुआ है। 12% से 14% हुआ है, आप 15% बोल सकते हैं, जो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे लगता है। तो इसलिए आप इस तरह के स्टॉक पे ज़रूर फोकस करते हैं। डेफिनेटली एक चीज़ में जो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा वो ये है कि मैं आपको कभी भी सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप इस स्टॉक में अपना पूरा पैसा लगाएं। आई मीन टू से आपको मैं सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप दस हज़ार से ज़्यादा इस स्टॉक में अपना पैसा लगाएँ, क्योंकि इस तरह की स्मॉल कैप कंपनियों पर कंट्रोल नहीं होता है और आपका लॉस होने का पूरा पूरा डर रहता है। मैं कोई सभी रजिस्टर्ड गाय नहीं हूं, इसलिए मैं आपको सजेस्ट भी नहीं कर सकता। इसलिए मैं आपको बता दूं कि अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र के साथ एक बार ज़रूर कंसल्ट करें और इस स्टॉक के बारे में पूरा पूरा जानकारी लें। हो सके तो इसका एनुअल रिपोर्ट ज़रूर पढ़ें, आपको पूरा इमेज क्लियर होगा, आपको विजन का पूरा पता चलेगा। एनुअल रिपोर्ट इस तरह की कंपनी का पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। रिलायंस इंडस्ट्रीज, आईटीसी, एचयूएल जैसे जो केसेस हैं उसमें अगर आप उनका एनुअल रिपोर्ट नहीं भी पढ़ते हैं तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि कंपनी तो बढ़िया है, उसमें आप बिजनेस जो है वो आपके आंखों के सामने होता है। बट यहाँ पे जो बिजनेस होता है उसका जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। इसमें आपको पता नहीं चलता है कि कंपनी कैसे खा रही है, कैसे कमा रही है। उसके लिए आपको एनुअल रिपोर्ट ज़रूर पढ़नी चाहिए। ओवर द ईयर जो है वो कंपनी काफ़ी बढ़िया तरीके से काम कर रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। आप देख सकते हैं डेफिनेटली काफ़ी अच्छे तरीके से कंपनी ग्रो कर रही है। जिस तरह का इनका Market Cap है उस तरह से कंपनी बहुत बढ़िया तरीके से काम कर रही है। उसके बाद बात करते हैं कि ये स्टॉक कितने समय के लिए हमें स्टॉक को होल्ड करना चाहिए। तो एटलीस्ट आपको 10 सालों के लिए ये स्टॉक को होल्ड तो करना ही चाहिए, क्योंकि अगर आप सोच रहे हैं कि दस हज़ार लगा के एक करोड़ हो जाए, फिर दस लाख हो जाए, बीस लाख हो जाए, या इस तरह कुछ भी आप सोच रहे हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए कि मार्केट में कभी भी पैसा रातों रात डबल नहीं होता है। बहुत रेयर ओकेजन्स होते हैं। उसके लिए आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए कि आपके जेब में उतना पैसा भी होना चाहिए। एक एग्जांपल देना चाहूँगा कि 100 से जब 200 होता है डबल तो तब भी होता है, बट आपको क्या मिलता है वहीं पे अगर आपके पास एक करोड़ है वो डबल हो जाता हो तो सीधा सीधा आपको एक करोड़ मिलता है। इस चीज़ को समझिए। तो ये चीज़ें जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है मार्केट में। भाव सब कुछ है और भाव ही मार्केट में डिसाइड करता है कि ये स्टॉक अभी लेना चाहिए कि नहीं। तो भाव काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। अगर आप मुझे पूछेंगे कि इस स्टॉक में आपको स्टॉप लॉस क्या लेना चाहिए तो मैं आपको सलाह दूंगा कि आप जो स्टॉप लॉस लें अपने risk to reward ratio handle करने के तरीके से लें। अगर आप 10% लॉस ले सकते हैं तो 10% लीजिए, 20% लेना चाहते हैं तो 20% लीजिए।
एज पर्सनली अगर आप मुझे पूछेंगे कि एज ए इन्वेस्टर आप कौन सा डिसाइड करते स्टॉप लॉस, तो मैं आपको बोल देता हूँ कि मैं जो है वो थर्टी परसेंट इसमें लॉस लेता, उसके बाद मैं इससे निकल जाता। थर्टी परसेंट लेना बनता है क्योंकि कंपनी काफ़ी बढ़िया है और यहाँ से हमें काफ़ी अच्छे रिटर्न्स कमा के दे सकती है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, आपको हमारा एनालिसिस अच्छा लगे, आपको लग रहा है कि हम इस तरह के स्टॉक आपको सजेस्ट करते रहें, तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.